हाई वरीवन विल्कम बाक टो फॉर्स्ट इम्निस्मेंट एंड माई निम बेशिवाच पसीट सु आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले है कि कल कौन से स्टॉक्स पर ट्रेट कर सकते हैं निफिटि बैंग निफिटी का कैसे ट्रेट रह सकता है और कल है जुलाई की एक्सपारी किस तरीके से ट्रेट करना है क्या opportunities और क्या method के साथ ट्रेट करना है क्या market gap खुल सकते है जो recovery हम लोगों ने आज की market के अंदर देखी थी या दुबारा gap down खुल के और हम लोग panic selling देख सकते हैं सारी बाते करेंगे इस video के अंदर तीन stocks मैंने आप लोगो कल की video के अंदर comment करें थे वो तीन stocks पर आप लोग अपनी position hold करके रख सकते हैं आज मैं 3 stocks और दे रहा हूं यह 6 stocks के अंदर अभी हम लोग trade करेंगे इस हफता और उसके बाद हम लोग next देखेंगे कि क्या opportunities बन सकते हैं तो सारी बाते करते हैं इस video के अंदर चले start करते हैं without wasting any time वीडियो बीच वे पसंद आती है तो like जरूर करेगा हमारे चलों को subscribe करना मत बूलेगा और ऐसे हम लोगों को अपना प्यार देते रहिएगा so जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आप हमारे trading setup प्याद चुके हैं सबसे पहला stock जो मैं present कर रहा हूं that is भारती Airtel भारती Airtel को buy करने की पिछे का reason का क्या है logic क्या है मैं आप लोगों को बता देता हूं जैसे कि आप लोग देख सकते हैं आप लोगों को एक clear trend दिख रहा होगा एक clear आपको एक uptrend दिख रहा है uptrend के बाद यह एक range के अंदर consolidate करना start कर गया था almost यह जो range है यह 6-7 महीने की range है and इस range का finally इसने last week मलब इसी week के अंदर एक breakout दिया breakout देने के अंदर वो consolidate करते रहा and consolidate करने के बाद आज market जो week थी उस week को इसने देखा नहीं और पूरी market पे cover up करते रहा और एक अच्छी bullish candle बना के close कर रहा है अगर मैं stock को थोड़ा सा zoom करता हूँ तो आपको pattern समझ में आ रहा होगा यह pattern मना है bullish pennant pattern एक bullish pennant pattern मना है and इसका बहुत अच्छा एक breakout अम लोगों को देखने को मिला है अब problem क्या है कि exact जिस level पे इसकी closing हुई है वो एक important resistance है क्यों क्योंकि यहाँ पर ही एक breakdown आया था और breakdown आने के बाद जो resistance support का जो breakdown दिया था that support become resistance after giving a retest ठीक है अब यह दुबारह एक बार retest करने आ रहा है तो हो सकता है कि शयाद दुबारह एक fall आना start हो जाए so हम लोगों को करना क्या है अगर इसके ऊपर यह निकलना start करता है right now the current price is 5.67 रुपीज 5.70 की ऊपर निकलना start करता है तो आप लोग एक buy बना सकते हैं जो मैं target expect कर रहा हूँ 600 रुपीज के expect कर रहा हूँ मुझे लगता है कि next month में यह probably 40 रुपीज की एक अच्छी up move दे सक सकते हैं बात करते हैं अपने second stock की में यह तीसरा stock है steel authority india limited sale particular यह pattern और जो मैंने आप लोगों को भरती है till का pattern बताया दोनों बिल्कुल similar है आप देख सकते हैं एक bullish uptrend के अंदर यह stock था उसके बाद यह range bound हो गया range bound होने के बाद आप दोनों blue lines को focus करेगा दोनों blue lines converge हो रही जब दोनों blue lines converge होती है support और resistance की तो जो बीच में जगा होती है जो बीच में gap होता है trading का वो आखरी वाले time पे बिल्कुल खताम हो जाता है और either side इसको एक breakout देना पड़ता है और breakdown देना पड़ता है इसने एक breakout दिया breakout देने के बाद उसका closest swing high था जो कि एक resistance के तरफ act कर रह ही है I think stock बहुत अच्छा एक polish pennant pattern का एक breakout दिया है अपने previous resistance को भी breaker करके ऊपर जा रहे market नीचे थी बढ़िए stock ने अच्छा perform करा recoveries की अच्छी रही इस stock के अंदर आप लोग एक buy बना के चल सकते हैं already इस पर मैंने अपनी position ले ली है मेरे पास already stock पहले से ही पड़ावा है बट मैं इस पर कल के trading session के अंदर और quantities add करने वाला हूँ और यह stock मेरा एक आप मान के चल सकते हैं 3-6 month के लिए holding period पे होगा मैं target आपको बता देता हूँ ठीक है इसके जो target से हैं अगर आप 3-4 महिने के लिए hold कर सकते हो ठीक है तो इसके target जो आ रहे है वो 190 rupees के आ रहे है मैं 190 rupees तक के लिए stock को hold कर आवा हूँ यह target कैसे find करा according to Fibonacci extension not Fibonacci ratio not Fibonacci retracement Fibonacci extension तो उसके basis पे जो target आ रहे है वो आ रहे है 190 rupees के तो इस stock मैंने hold कर आवा हूँ और मैं और quantities कल के trading session पे add करूँगा तो यह stock आप buy कर सकते हैं बट अगर आप लोगे as a swing trader है एक हफता दो हफता ह एक महिना तो आप 150 rupees के target तक ले stock को hold करके रख सकते हैं ठीक है बात करते हैं अपने last stock के हमारा last stock है JSW steel JSW steel पर अगर आप देखेंगे तो आप लोगे पता है कि steel sector बहुत जादा अच्छा perform कर रहा है टाटा steel को देख सकते हैं और सारे steel sector के companies को देख सकते हैं मुझे लगता ह तो steel एक अच्छा बैटे अभी वी buy करने के लिए और अभी वी इस पर higher opportunities और higher levels देखने को मिल सकते हैं stock का अगर आप लोगे पैटाने और चार्ट सिस्टम समझेंगे तो clearly price action है आप देखेगा कि यहाँ पर एक range के अंदर एक consolidate कर रहता है that is the blue line जो कि resistance की तरफ act कर रही है और green line जो कि एक support है इस range के अंदर consolidate कर रहा था इस range पर मैंने purple line ड्रॉ करेवी आप देख सकते हैं अगर आप लोगो clearly नहीं है तो जो आप यह वीडियो देख रहे हैं आप settings पर यूट्यूब की settings पर जाके इस video की अपनी quality increase कर सकते हैं video की ठीक है तो वहाँ पर आप लोगो के बाद नीचे आया retest करा और retest करने के बाद आज के trading session के अंदर इसने reversal भी थे दिया ठीक है मतला bullish up move हलका सा retracement और इसके बाद दुबारा uptrend की तरफ continue कर रहा है I think यह stock बहुत अच्छा है आप लोग इस पर एक bet बना के चल सकते हैं right now the current price is around 720 रुपीस मुझे लगता है 730 तो minimum target है अगर आप लोग एक intraday trader हो तो आप लोग 730, 732 तक का तो target कल intraday में मानके चल सकते हो अगर वाइस अगर आप लोग और जादा hold करना चाते हो तो मुझे लगता है यह 760, 765 तक भी जा सकता है जो इसका previous stop है तो stock को अपनी watchlist के अंदर add कर सकते हैं तो in total मैंने 6 stocks बताया है कल की video में 3 आज की video में 3 तो इन 6 stocks के अंदर ही हम लोग in future अभी एक देट हफता trade करेंगे मुझे लगता है इन 6 stocks के अंदर bets आपको regular basis पे मिलते रहेंगे तो इन 6 stocks अपनी watchlist के अंदर जरूर add करेगा अब बात करते हैं कल की expiry पे market पे किस तरीके से काम कर रहा है मैंने आपको बताया था कि market downtrend होने वाली है market नीचे जाएगी और मैंने आप लोगों को बताया था कि मैंने तीन दिन से short की positions रखी गए है और आज के दिन मैंने अपना दो जो lot मेरे पड़ेवे थे उनको भी exit कर दिया था कहा exit कर रहा था exact अपने bottom पे दिखाऊंगा जो मै अप क्या scenario है क्या open interest data क्या दिखा रहे है सारी चीज़ों के साथ आपको explain करता है तो चलते हैं अपने nifty और bank nifty के trading setup पे और बात करते हैं कि किस तरीके से कल expiry हो सकती है so मैंने nifty का chart आपके सामने open कर रहा है clearly आपको यहाँ पर पता है कि यह एक range के अंदर काम कर रहा था मैंने आपको बताया था कि यह जो upper blue वाली line है अगर इसका breakout देता है तो ही अपने यह वाली line तक जाता है और bottom पे भी बताया था अगर इस level का breakdown देता है तो ही यहाँ पर जाता है बताया था अब हुआ क्या मैंने आपको बोला यह देख सकते हैं इसके निचे का breakdown दिया exact इस level पर है और मैंने exact इसी line पे अपना target book करके निकला almost हम लोग ने bank nifty के अंदर अराम से 600 to 800 points earn करे होंगे ठीक है per lot ठीक है यहाँ पर अब आप लोग देख सकते हैं bank nifty के बात कर रहा हूं nifty ही नहीं and यहाँ पर आप देख सकते हैं let me show you क्या हुआ एक fall आया uptrend again एक fall so यह जो एक pattern मना है मैं आपको pattern दिखाता हूं सबसे बले मैं खुच चेक कर लूँ जो top है वो है 15,900 रूपीज का यह जो छोटा सा fall आया ता इसका bottom है 15,700 रूपीज का फिर ए रूपीज का so almost यह वाला fall 200 रूपे का था and यह वाला जो fall था यह almost fall था 220 रूपीज का so यहाँ पर एक a b equals to c d pattern तरीके का एक pattern form हुआ है जो मुझे लगता है कि यहाँ पर एक reversal sign होता है but जब इस level से एक reversal होता है तो इसका जो target होता है वो यही level होता है जहाँ पर इसने अप 15 मिट के time frame पे चलते है 15 मिट के time frame पे मैं एक चीज को अच्छे सो observe कर पा रहा हूँ मैं देख रहा है एक downtrend अभी है हम लोगों ने देखा नीचे आया ऊपर गया नीचे आया यहाँ पर एक double bottom create करा हलका सा ऊपर गया दुबारा नीचे चला गया तो weakness इस level पे इस range के अंदर बहुत जादा weakness है let me show you यह जो एक range बना रहा है इस range के अंदर बहुत जादा weakness है अगर कल market उपर भी जाना start करता है तो मुझे लगता है कि 50-60 रुपे ही उपर जा पाएगा उसके बाद फिर एक downtrend continue हो सकता है जब तक इस range के उपर 15 मिट की bullish candle closing होती है तब तक मुझे नहीं लगता है कि market और उपर stabilized हो सकती है अभी जो price है निफ्टी का वो है 15,710 रुपीज का यह जो range का जो top है वो है 15,770 रुपीज का मुझे लगता है कि यार इसके उपर जाने में से difficulty आने वाली है because जो sharp fall आयती वो भी इसी level से आयती जो एक downtrend देने के बाद जो pullback आया था वो भी यह level था तो दो level हमें बता रहे है कि 15,770 का level एक crucial level है शायद market break करना ना चाहे अब इसको और अच्छे से clarify करने के लिए और इसको test करने के लिए हम लोग open interest को देखेंगे end वे ठीक है बट हमें एक level पता चल गया कि 15,750 to 770 तक मुझे नहीं लगता इसके उपर market जाएग बट अगर जाने की भी कोशिश करेगी तो हम लोग live market पे तब open interest की तरफ ध्यान देंगे कि वो अमें क्या बता रही है ठीक है अब बात करते है downfall क्या है downfall पर हमें देखना है यह देखना है हलका सा अप move आई यह नीचे आया फिर उपर गया यह double top create हुआ है यह 15 minute के time frame पे एक minute की candle मतलब 2 minute तक वो market लगातार fall करती रही आप लोग एक short position initiate करके रख सकते हो जो target होंगे वो आपके previous low होंगे जो कि यह आपका previous low है क्यों मैंने बुला एक minute की candle इसका reason यह है अगर gap down आएगा for example आज gap आप खुला था और आप देख रहे है open price और जो open और high price था दोनों नीचे आ रहा होता है तो वहाँ पर हमारे लिए एक अच्छी opportunity होगी short करने के लिए और targets हम लोग अपने previous low रख सकते हैं ठीक है otherwise अगर उपर जा रहा होगा उपर में हम लोग live market पे अलग decision लेंगे अलग factors के उपर खाम करेंगे तो कल मैं आप लोगों को telegram पे पूरा साथ कर दिया clearly आपको यह भी पता है कि यहां पर भी एक range develop हो रुकी है और मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर एक pattern बना हुआ है और pattern का target भी आपको बताया था यह जो bottom target था आप देख सकते हैं यह एक bearish pennant pattern था इसका already breakdown आ गया था मैंने आपको कहा था कि एक अच्छा short position initiate क exit कर रहा हूं तो ही मेरे को हर lot पे 500-600 point मिले हैं सो यहां पर आप देख सकते हैं इतना बढ़िया fall आया और इतना बढ़िया लोग को target मिला है इसके अलावा यह top है यह bot यह top है और यह जो level है जिस level से हम लोग ने यह बनाना start करा है यह है 35,800 का और यह है 34,800 का ठीक है सो almost 1000 point की fall है जिस level से यह fall आया है और जिस level से यह fall आया है तो यह भी पूरा 1000 point की fall है तो target हिट कर गया था यह level पे target हिट कर चुका है अब अपने low से exact यह almost almost 400-500 point ऊपर आ चुका है अब करना क्या है तो उसके लिए हम लोग चलते हैं 15 मिट के time frame पे सो 15 मिट के time frame पे मैं देख रहा है हम देख हमें यह तो पता चल चुका है कि यह एक बहुत बड़ा resistance का काम कर सकता है ठीक है जिस level से एक fall आना start करा है अब यहाँ पर भी एक double top type scenario बना हुआ है अब same goes with air जो अभी निफ्टिब हम लोग ने बात करी अगर कले gap down उपने होता ह है और हम लोगों को दो मिनिट की candle downtrend दिखती है हम लोग clearly short कर सकते हैं short करने के बाद हमारा जो stop loss होगा इस level से 35-40 रुपे ऊपर होगा और हम लोग short कर सकते हैं otherwise अगर यह कल ऊपर ही जाना start करता तो मैं कहूंगा कि almost almost 200-300 point ऊपर जा सकता है उसके बाद दुबारे downtrend start हो सकत है तो कल की market ना either downside रहेगी ना either upside रहेगी मुझे लगता है दोनों तरफ movement होगी ठीक है बट इसको पूरा clarify करेगा जब market open होगी और open interest में क्या दिखा रहा होगा ठीक है तो मेरे इसाब से डाउन अगर gap down खुलता है तो clearly short है इस level अगर यहीं खुल के नीचे जा रहा होता है तो हम लोगों को अलग चीज देखनी पड़ेगी और अगर gap up खुल की उपर जा रहा होता है तो वो अलग concept है बट मुझे नहीं लगता है यह दोनों चीज़े होंगी बट अगर होती है तो हम लोग अभी के लिए कल के trading session के लिए छोड़ देंगे क्योंकि chart patterns हमें indicate नहीं कर होगा सबसे बड़ी जो candle है जो सबसे बड़ी candle आप लोगों को दिख रही होगी में lemon terms में और बहुत easy language में समझाता हूं ठीक है सबसे बड़ी candle है red candle हमें क्या बताती है कि market bearish है so red candle सबसे बड़ी बनी वी है 15,700 पे और उससे चोटी candle बनी वी है उसी के साथ 15,750 पे so मुझ को open interest का कल के market पे भी देखने को मिलता है तो clearly short कर सकते है market को क्योंकि इससे ज़्यादा upside नहीं है आप एक stop loss लगा सकते है 15,810 रूपीज का है 20 रूपीज का और short कर सकते है targets अब आप देखेगा जो और higher side के जो भी जितने भी call writers और put writers थे वो सब लोग exit कर चुके है क्यों क पर चुके है क्योंकि कल expiry और इतनी दूर का रखने को कोई फाइदा नहीं है premium होगा नहीं ठीक है अब यहाँ पर जो highest position बनी है वो बनी है 15,700 पे so कल by chance अगर 15,700 breakdown हो जाता है और gap down के साथ ही होता है तो clearly short है फिर ठीक है अब support का है support जो देखने को मिल रहा है 15,600 पे देख आप लोग 15,700 के नीचे short करते हैं तो 100 points के बाद आपको एक hurdle मिलेगा अगर वो break हो जाता है तो फिर 100 points के बाद मिलेगा तो अगर आप लोग कल intraday में trade लेना है तो आप लोग 100 points आपके लिए बहुत जादा है आप 70-80 points लेकर exit कर सकता है उसके बाद अगर यह आप pause लेता ह तो शायद फिर एक gap दुबारा upside दिखा सकता जो मैंने आपको भी बोला कि market volatile हो सकती है ठीक है अब बात करते हैं एक बार call change और put change के call change है around minus negative 4.9 मतलब जितने भी base बनाए वे थे मतलब जितने लोगों ने भी call writing करी वी तो जो की bearish side में थे वो लोग सब लोग exit कर गया logic तो आपको खुद ही पता है क्योंकि बहुत दूर दूर से उन लोग ने position मना रही थे तो exit करना था इसका अभी कोई मतलब नहीं है यह जो negative पर दिखा रहा है इसको हमें ध्यान नी देना सिर्व हमें इसे ध्यान देना है ठीक है bank nifty का अगर हम लोग चेक करते हैं तो bank nifty भी ए तो मुझे जो probably लग रहा है अगर कले gap up खुलना स्टार्ट होता है और market ऊपर जाना स्टार्ट होती है तो यहां पर जिलते लोगों ने भी call राइटिंग कर रखी है अफकॉस कल expire ही है तो premium बहुत तेजी से गरेंगे या बहुत तेजी से बढ़ेंगे जिन लोगों ने भी लेवल पर खुलके range bound होता है तो कोई trade नहीं करना ठीक है उसके बाद हम लोगों को open interest समझना पड़ेगा ठीक है अगर कल लीचे गरना start होता है तो limit नहीं है क्योंकि कोई भी बचा ही नहीं है बहुत तो कल add-on हो जाएंगे बिट मेरे असाब से कुछ बचा नहीं है हलका सा एक बड़ नीचे आगे देखें तो मेरे को लगता है कि सबसे जालदा जो support ले सकता है 34,000 पर ले सकता है and अगर 34,500 break होता है sustain होता है नीचे के तरफ तो अराम से 500 point आपको easily ये bankft short side में दे सकता है ठीक है so ये थी हमारी guys analysis I hope आप लोगों को पसंद में आई होगी अगर let us know in a comment section कि आपको हमारी video कैसी लगती है क्या क्या changes हम लोग कर सकते हैं और क्या addon हम लोग कर सकते हैं thank you guys have a good day bye bye